हेलो गाइस, मैं sazid ali, स्वागत है आपका wonder technical guru में। तो क्या आप computer चलाते हैं? hang तो करता होगा। तो आज के बाद से आपका computer या लैपटॉप कभी hang नहीं करेगा। समझ में आई बात? आपको करना क्या है? आपको बस करना इतना है कि जो मैंने अभी आपको ट्रिक बता रखे हैं आगे वीडियो में, इसको आप अप्लाई कीजिए। I am sure कि आपको आइंदा से कभी आपके लैपटॉप ना तो hang ना ही आपको और किसी तरह की प्रॉब्लम होगी। आपकी प्रोसेसर की speed बढ़ जाएगी, आपकी रैम की speed बढ़ जाएगी, आपका सिस्टम बहुत ही स्मूथ चलेगा आपको बिना किसी दिक्कत के। और रही बात antivirus की, वो भी इस्तेमाल करने की कोई ज़रूरत नहीं है। हम लोग जो भी यूज़ करते हैं इंटरनेट या जो भी नॉर्मल यूज़ करते हैं, बहुत नॉर्मली यूज़ होता है, तो इसमें कोई antivirus की आवश्यकता है ही नहीं। computer को कैसे ईजिली चलाना है बिना hang किए मैं आपको बताऊंगा। तो फॉलो कीजिए हमारे instrustion को और अप्लाई कीजिए। I am sure आपका सिस्टम बिना hang किए नेक्स्ट टाइम से चलेगा। computer के कुछ ऐसे tricks जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आइए हम उसको एग्जांपल देखते हैं। सबसे पहले तो आपको कंट्रोल पैनल पे क्लिक करना है और कंट्रोल पैनल पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे सिस्टम देख सकते हैं, इस पे क्लिक कीजिए और सिस्टम क्लिक करने के बाद advance setting, advance system setting पे क्लिक करने के बाद ये जो आपका परफॉर्मेंस दिख रहा है ना, इस पे क्लिक करने के बाद इस पे सेटिंग जो है इस पे आप क्लिक कीजिए। और यहाँ पे देखिए मैंने पहले से ऑलरेडी सेलेक्ट, आप लोग जब ओपन करेंगे तो आप लोग का बाय डिफ़ॉल्ट होगा let Windows choose what best, लेकिन आपको करना है एडजस्ट फॉर बेस्ट अपीयरेंस। इस पर क्लिक करके आपको अप्लाई पे क्लिक करना है, फिर ओके पे क्लिक करना है, ठीक है, एडजस्ट फॉर बेस्ट अपीयरेंस, उसके बाद आपको ओके कर देना है, ठीक है। तो ये सेटिंग आप कर देंगे तो आपका जो सिस्टम होगा उसका परफॉर्मेंस थोड़ा सा बेहतर हो जाएगा पहले से, ठीक है। एक सेटिंग तो ये हो गया। दूसरा देखिए, आपको विंडो डिस्क डिफ्रेगमेंटेशन करना पड़ेगा। तो आप यहाँ पे जाके ऑल मैनेजर पे और डी डिस्क डिफ्रेगमेंट ओपन करेंगे और यहाँ से आपको दिख रहा होगा सी, सी ड्राइव, इसको सेलेक्ट करेंगे। सी ड्राइव को सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे ये जो डिफ्रेगमेंट डिस्क दिख रहा है, कहीं पे ये ऑप्टिमाइजेशन भी लिखा रहता है किसी किसी के सिस्टम में लेटेस्ट वर्जन में। ये विंडो सेवन है इसलिए इसमें डिफ्रेगमेंट डिस्क लिखा हुआ है, तो इस पे आपको क्लिक करना है, ठीक है। और जैसे आप ये क्लिक करेंगे तो ये डिफ्रेगमेंट होना शुरू हो जाएगा। इसमें थोड़ा सा वक्त लगता है, टाइम लगता है, तो आप इसको होने दीजिएगा, ठीक है। ये प्रोसेस करना भी, इस प्रोसेस को करने से भी आपका जो computer का परफॉर्मेंस है वो काफ़ी हद तक बेहतर हो सकता है। जो अभी आपके चलाने में hang करता है या फिर बहुत सारे आपके अननेसेसरी फाइल्स होते हैं जो डिफ्रेगमेंट नहीं हुए रहते हैं, इसके द्वारा वो ऑटो डिफ्रेगमेंट हो जाते हैं। जो आपको ज़रूरत नहीं है वो ऑटोमेटिक वो डिलीट हो जाएंगे, हट जाएंगे सिस्टम से, ठीक है। ये एक ट्रिक हो गया। उसके बाद हम आपको एक नई ट्रिक और बता रहे हैं। इसमें आपको क्या करना है कि जैसे आप कोई सिस्टम ओपन कर रहे हैं, इसके बाद हम आपको जो बताने वाले हैं वो आप computer पे क्लिक कीजिए अपने, ठीक है। आप अपने computer पे इसको, ये जो चल रहा है इसको बैकग्राउंड में कर दीजिए और चलने दीजिए। आपको नेक्स्ट जो ट्रिक मैं बताने वाला हूँ उसको आप अपने computer पे क्लिक कीजिए, ठीक है। और वहाँ पे जाने के बाद आप सी ड्राइव पे राइट क्लिक कीजिए, तो नीचे प्रॉपर्टीज़ का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक कीजिए। और ये जो आपका डिस्क क्लीनअप आ रहा है ना, जो अननेसेसरी या अदर जो वायरस, जो छोटे मोटे वायरस होते हैं या फिर अलग फालतू के जो फाइल होते हैं जो बाय डिफ़ॉल्ट बन जाते हैं, वो ये ऑटोमेटिक क्लीन कर देगा। तो ये डिस्क क्लीनअप पे आपने क्लीन किया, यहाँ पे सेलेक्ट है तो मैंने रिसाइकल बिन भी सेलेक्ट कर दिया और बाकी आपको अलग से कोई और नहीं यूज करना है इस पर। जो डाउनलोड प्रोग्राम्स फाइल है, टेम्प्रोरी है, रिसाइकल बिन है, ये सारे जो फाइल हैं इंटरनेट के थ्रू जब आप इंटरनेट यूज करते हैं तो बना रहता है, ये सारे चीज़ आपको क्लीन करने हैं। तो ये जो आप, मैं हमेशा करता रहता हूँ इसलिए मेरा ज़्यादा नहीं दिखा रहा है, दो सौ इक्यावन एम बी दिखा रहा है, तो आपको क्लीन डिस्क क्लीन अप पे क्लिक कर देना है, तो ये आपका डिस्क क्लीन कर देगा इससे। तो एक computer चलाने वाले स्टूडेंट या कोई भी computer ऑपरेटर हो, उसको ये चीज़ हमेशा जानना चाहिए, ठीक है। तो ये आपको डिलीट करना है इसको, ओके, ठीक है। तो ये एक ट्रिक आपने जान लिया। अब जो मैं बताने वाला हूँ बहुत ही इंपॉर्टेंट ट्रिक बताने वाला हूँ, आपको antivirus की ज़रूरत नहीं पड़ेगी अगर आप ऐसा ट्रिक करते हैं। और इसको ज़्यादा नहीं, आप हर पंद्रह दिन पे एक बार अगर ऐसा कर लेते हैं तो आपके सिस्टम में कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाला है, ये मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, विंडो प्लस are, या फिर आप यहाँ पे रन भी लिख सकते हैं, तो ये एक ओपन हो जाएगा, ठीक है। विंडो के साथ आर दबाइए या फिर डायरेक्ट जाके रन वहाँ पे आल मेनू पे रन लिखिए, ठीक है। तो ये आ गया। अब यहाँ पे आपको टाइप करना है परसेंट टी ई एम पी, क्या है, परसेंट टी ई एम पी, फिर परसेंट, ओके कर दीजिए। और जितने फाइल ये आए हैं आपके, ठीक है, सारे के सारे सेलेक्ट कीजिए और इसे परमानेंटली डिलीट कीजिए। परमानेंटली डिलीट एक होता है, रिसाइकल बिन में डिलीट करेंगे तो रिसाइकल बिन में चला जाएगा, और शिफ्ट के साथ जब डिलीट दबाएंगे तो ये परमानेंटली डिलीट आता है, ठीक है ना। Are you sure want to permanently, yes कर दीजिए, ठीक है। कुछ एक दो फाइल हो सकते हैं आपके बच जाएँ तो उसे स्किप कर देना चाहिए।
पहले एक बार ट्राई कर लीजिए, अगर डिलीट हो रहा है तो ठीक है, नहीं तो स्किप कर दीजिए उसको, उन दोनों को स्किप कर दीजिए, ठीक है। तो एक तो ये हो गया उसका ट्रिक। दूसरा फिर उसी में फिर आप रन ओपन कीजिए और इस बार आपको बिना परसेंट के सिर्फ टेम्प लिखना है, ठीक है ना। इस बार आपने टेम्प किया, मैं हमेशा डिलीट करता रहता हूँ इसलिए ज़्यादा नहीं दिख रहा है। तो आप फिर क्लिक इसमें जितना जो भी आपका आए इसको सेलेक्ट ऑल कीजिए, डिलीट कीजिए, ठीक है। ये डिलीट कर दिए। फिर अभी अभी एक पिक्चर मेरे भाई अभी ख़त्म नहीं हुआ, बाकी है। फिर आपने विंडो आर क्लिक किया, रन ओपन हुआ। अब इसमें आपको प्री फेच लिखना है, P R E F E T C H, ये कीजिएगा तो आपको कंटिन्यू का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करना है, ठीक है ना। अब ढेर सारा आपका ये प्रोग्राम, ढेर सारा फाइल ये, ये ओपन आएगा। इस सब को, ये आपका कोई भी इसमें से एक भी फाइल आपके ज़रूरत की नहीं है, ये सिर्फ फालतू फाइल होती है। इन सबको सेलेक्ट करके परमानेंटली डिलीट करना है, ठीक है। सारी चीज़ों को सेलेक्ट करके परमानेंटली डिलीट कर दी है, ठीक है ना। अभी भी बाकी है, अभी इतना से ख़त्म नहीं होता है कहानी। अभी इसके बाद फिर आप एक बार विंडो आर करके रीसेंट लिखिएगा, R E C E N T, क्या लिखना है, R E C E N T. R E C E N T लिखने के, लिखने से क्या होगा कि आपका कुछ और फाइल खुल के आएंगे। इनको भी सारे सेलेक्ट करके डिलीट कर दीजिए, ठीक है। सारे सेलेक्ट करके इनको डिलीट कर दीजिए। तो ये सेलेक्ट, सेलेक्ट करके डिलीट करेंगे तो जब तक नहीं ख़त्म होगा जब तक आप एक बार रिफ्रेश नहीं करेंगे, रिफ्रेश करेंगे तो वो ख़त्म हो जाएगा। अब ये सारे प्रोसेस करने के बाद, चार ट्रिक बताया मैंने आपको, तो ये सारे ट्रिक करने के बाद अब आपको करना क्या है, एक बार सिस्टम को रिस्टार्ट कीजिए, फिर देखिए आपका सिस्टम कितना सही चलता है, बिल्कुल बिना hang किए।
हंड्रेड परसेंट मैं गारंटी के साथ आपको बता दूं कि अगर आप इस ट्रिक को इस्तेमाल करते हैं तो आपके लैपटॉप या computer जो भी है आज के बाद से कभी hang नहीं करेगा। समझ में आई बात? तो गाइज़ उम्मीद करता हूँ आपको आज का ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा। तो प्लीज़ इसको अप्लाई कीजिए, अगर पसंद आए तो इसको लाइक, लोगों में शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you.